रामपुर नाम के कस्बे में Suresh नाम का एक गोलगप्पे वाला अपने परिवार के साथ रहता था। उसके परिवार में उसकी पत्नी अमृता और उसकी बेटी थी। Suresh गोलगप्पे बेचकर किसी तरह अपने परिवार का लालन पोषण कर रहा था। वह अपनी लड़की को बहुत पढ़ाना चाहता था, पर पैसे की कमी के कारण उसको बहुत दिक्कत आ रही थी। Suresh की बीवी अमृता बहुत उग्र और लड़ाकू स्वभाव की थी। वह बात बात पर Suresh से लड़ाई करने के लिए उतारू हो जाती। उसको छोटी सी बात को बड़ा करके लड़ने में बहुत मजा आता था। एक तो पैसे की कमी, दूसरी लड़ाकू बीवी, तीसरी वह अपनी बेटी को पढ़ा नहीं पा रहा था। इन सब बातों से Suresh बहुत परेशान रहता था, लेकिन वह कुछ कर नहीं पा रहा था। एक दिन, देखो अमृता, गोलगप्पे थोड़े फूले फूले बनाया करो। दुकानदारी कम होती जा रही है। ग्राहक शिकायत करते हैं कि गोलगप्पे अच्छे नहीं हैं।
मेरी तो किस्मत ही फूटी थी जो तुमसे शादी की। मेरा काम है दिन भर गोलगप्पे बनाओ और तुम्हारी शिकायतें सुनो। मुझसे ऐसे ही गोलगप्पे बनेंगे, इससे बढ़िया मैं नहीं बना सकती। हाँ,
भाग्यवान, तुम्हारा जैसा मन करे वैसा करो, पर लड़ो मत।
अब मैं लड़ रही हूँ, जाओ, नहीं बनाती गोलगप्पे। आज तुम ही गोलगप्पे बनाओ, देखती हूँ तुम कितने अच्छे बनाते हो।
उस दिन Suresh ने खुद ही गोलगप्पे बनाए, पर Suresh की आदत गोलगप्पे बनाने की नहीं थी। इस कारण उस दिन गोलगप्पे और खराब बने। गोलगप्पे की खराब क्वालिटी की वजह से उस दिन की दुकानदारी और कम हो गई। अब तो घर चलाना भी मुश्किल हो रहा है। अब भगवान ही मालिक हैं। मेरा सपना है मेरी बेटी पढ़ लिख कर कोई अफसर बने। लगता नहीं मेरा सपना पूरा होगा। सपना सपना ही रह जाएगा। ये सारी बातें सोचता हुआ Suresh रात को गोलगप्पे की ठेली लेकर घर जा रहा था। तभी उसको एक लड़की के रोने की आवाज सुनाई पड़ती है। वह आवाज की दिशा में जाता है तो वह देखता है कि एक लड़की एक गड्ढे में गिरी रो रही है। अरे तुम गड्ढे में कैसे गिर गई?
पहले आप मुझे गड्ढे से निकालो, फिर मैं सारी बात बताती हूँ।
तुरंत ही Suresh ने उस लड़की को गड्ढे से बाहर निकाल दिया।
आपने मुझे गड्ढे से बाहर निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। असल में मैं एक परी हूँ। मैं आकाश में उड़ रही थी, तभी मेरी छड़ी मेरे हाथ से छूट गई, जिसके कारण इस गड्ढे में मेरी छड़ी गिर गई। जादुई छड़ी में हम परियों की सारी ताकत होती है, उसके बिना हम कुछ भी नहीं।
अब आप मेरी छड़ी को ढूंढवाने में मदद करो, यही आसपास गिरी होगी।
कुछ ही देर में Suresh ने छड़ी ढूंढकर परी को दे दी।
मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, तुम्हें कोई परेशानी है तो मुझे बताओ।
परी जी, मेरा गोलगप्पे का काम है, पर मेरे गोलगप्पे बहुत कम बिकते हैं। बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा चलता है।
बस इतनी सी बात, मैं तुम्हें एक जादुई कढ़ाई देती हूँ जिसमें तले हुए गोलगप्पे जादुई होंगे। जो भी इस कढ़ाई के तले हुए गोलगप्पे खाएगा वो मंत्रमुग्ध हो जाएगा। वो बार बार तुमसे गोलगप्पे खाना चाहेगा। गोलगप्पे खाने के बाद दुखी आदमी का मन भी खुश हो जाएगा, वो आनंद का अनुभव करेगा। ये जादुई गोलगप्पे तुम्हारी हर समस्या का समाधान कर देंगे।
अब Suresh का गोलगप्पे का काम बहुत अच्छा चलने लगा। हमेशा उसकी दुकान पर ग्राहक लगे रहते। ग्राहक भी इतने कि उसको लाइन लगवानी पड़ती। अब उसकी बीवी भी उससे नहीं लड़ती। मैजिकल गोलगप्पे की वजह से उसका मन भी हमेशा हर्षित रहता। वह और मन लगाकर काम करती। अब Suresh के पास किसी चीज की कमी नहीं थी। अब वह अपनी बेटी को अच्छे से पढ़ा सकता था, अपने सपने पूरे कर सकता था। सब कुछ अच्छा चल रहा था। परंतु एक दिन Suresh ने बातों ही बातों में मैजिकल गोलगप्पे की बात अपने दोस्त मोहन को बता दी। मोहन का काम भी गोलगप्पे का था। मोहन के मन में लालच आ जाता है। वो जादुई कढ़ाई Suresh के घर से चुरा लाता है। वाह, क्या बात है! जादुई गोलगप्पे, जादुई कढ़ाई, अब मैं बहुत जल्दी अमीर बन जाऊंगा। मोहन शाम को अपनी गोलगप्पे की दुकान पर। दस रुपए के गोलगप्पे खिलाना। ये लो भाई साहब, बहुत बढ़िया गोलगप्पे। अरे, इतना गंदा स्वाद, इतने कड़वे गोलगप्पे, मैंने इतने खराब गोलगप्पे अपनी पूरी जिंदगी में नहीं खाए हैं। ऐसे ही वह कई ग्राहकों को गोलगप्पे खिलाता है। सब यही कहते हैं कि कितने खराब गोलगप्पे हैं तुम्हारे। एक ग्राहक तो गुस्से में आकर मोहन की पिटाई भी कर देता है। ये कैसे जादुई गोलगप्पे हैं, इन्होंने तो मुझे मरवा दिया। सुबह से एक रुपए की भी आमदनी नहीं हुई है। तभी उसको एक आवाज सुनाई पड़ती है।
ये कढ़ाई और जादुई गोलगप्पे केवल Suresh के लिए हैं, तुम्हारे लिए नहीं। इसीलिए अगर तुम अपना भला चाहते हो तो अभी के अभी वो कढ़ाई Suresh को वापस कर दो।
मेरे बाप की तौबा, मैं तुरंत उस कढ़ाई को Suresh को वापस दे आता हूं। इस प्रकार Suresh को वापस जादुई कढ़ाई मिल जाती है। उस कढ़ाई के जादुई गोलगप्पे की वजह से Suresh की हर समस्या का समाधान हो जाता है। कुछ सालों बाद उसकी बेटी भी आईपीएस ऑफिसर बन जाती है। अब Suresh का परिवार बहुत खुश था।